एनडीए में पार्टी और गठबंधन के निर्णय के खिलाफ काम करने वाले को सजा दिया जाता है और INDIA गठबंधन में गठबंधन के निर्णय के खिलाफ काम करने वाले को सजा नहीं दिया जाता है। अपने गठबंधन के तरफ से जो आधिकारिक उम्मीदवार थे उनको तीसरे नंबर पर धकेल दिया। लेकिन अब्दुल बारी सिद्दीकी और शकील अहमद दोनों के साथ आने के बावजूद अब्दुल बारी सिद्दीकी वो चुनाव लगभग बीस हजार वोटों से हार गए। आरजेडी ने मधुबनी से न तो शकील अहमद सिद्दीकी को टिकट दिया और न ही अब्दुल बारी सिद्दीकी को टिकट दिया। पप्पू यादव लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस से कुछ ही दिन पहले कांग्रेस में आते हैं और कांग्रेस के खिलाफ चुनाव, महागठबंधन के खिलाफ चुनाव लड़ जाते हैं। शकील अहमद उन्नीस सौ पिचासी से लगातार कांग्रेस के नेता रहे हैं, कभी भी वो कांग्रेस नहीं छोड़े हैं। बिहार के अंदर पप्पू यादव के पहले भी कई और लोग हैं जो ये कारनामा कर चुके हैं और सिर्फ पप्पू यादव ही नहीं बल्कि पप्पू यादव की मां भी एक बार ऐसा कर चुकी है, लेकिन जेडीयू ने उन्हें पार्टी से नहीं निकाला था, जैसा कि पप्पू यादव को दो हज़ार चौबीस में जेडीयू ने हर संभव प्रयास किया था उस चुनाव में। भाजपा पवन सिंह को फिर से भाजपा में शामिल करवाती है या फिर कुशवाहा समाज को खुश करने के लिए पवन सिंह को भाजपा बाहर ही रखती है। दिग्विजय सिंह के परिवार का वो भोकाल था कि जेडीयू ने अपना उम्मीदवार ही नहीं उतारा उनके खिलाफ। हर कोई पप्पू यादव नहीं होता है। आज News Hunters पर हम आपको बिहार की राजनीति से पांच अलग-अलग ऐसी चुनावी घटनाएं या चुनाव बताएंगे जैसा इस लोकसभा चुनाव के दौरान दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव के दौरान पूर्णिया और काराकाट में घटित हुआ था। पूर्णिया में कांग्रेस के नेता रहते हुए पप्पू यादव ने INDIA गठबंधन के आधिकारिक प्रत्याशी आरजेडी के बीमा भारती के खिलाफ निर्दलीय चुनाव के मैदान में उतर गए। वहीं दूसरी तरफ भाजपा नेता पवन सिंह काराकाट लोकसभा क्षेत्र से एनडीए के आधिकारिक प्रत्याशी उपेंद्र कुशवाहा के खिलाफ चुनाव लड़ लिए और दोनों ने अपने गठबंधन के तरफ से जो आधिकारिक उम्मीदवार थे उनको तीसरे नंबर पर धकेल दिया। पवन सिंह ने उपेंद्र कुशवाहा को तीसरे नंबर पर धकेला और पप्पू यादव ने बीमा भारती को तीसरे नंबर पर धकेल दिया। भाजपा ने तो कार्रवाई करते हुए पवन सिंह को फौजी तौर पे ही सही लेकिन एनडीए के प्रत्याशी के खिलाफ निर्दलीय चुनाव लड़ने के लिए भाजपा से निकाल दिया, लेकिन दूसरी तरफ कांग्रेस ने पप्पू यादव को कांग्रेस में रहते हुए INDIA गठबंधन के आधिकारिक प्रत्याशी के खिलाफ निर्दलीय चुनाव लड़ने के लिए कोई कार्रवाई नहीं किया है अब तक। तो क्या ये मान लें कि एनडीए में पार्टी और गठबंधन के निर्णय के खिलाफ काम करने वाले को सजा दिया जाता है और INDIA गठबंधन में गठबंधन के निर्णय के खिलाफ काम करने वाले को सजा नहीं दिया जाता है, कांग्रेस में कम से कम, क्योंकि एनडीए ने पवन सिंह को सजा दे दिया है लेकिन कांग्रेस ने पप्पू यादव के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं किया है। क्या बिहार में ऐसा पहले भी हुआ है? बिहार के पिछले पिचहत्तर सालों के लोकतंत्र के इतिहास में हुआ है। और आज News Hunters पर ऐसा ही कुछ चुनाव और ऐसे ही कुछ उम्मीदवारों के बारे में आपको बताएंगे जिन्होंने पूर्णिया के जैसा या काराकाट के जैसा पहले कर चुके हैं अपने जीवन में। पहला उदाहरण तो 2019 में ही मिल जाता है। 2019 का लोकसभा चुनाव याद कीजिए, जब मधुबनी लोकसभा क्षेत्र से महागठबंधन की तरफ से आरजेडी ने आरजेडी के एक पुराने नेता बद्रीनाथ पूर्वे को, बद्री कुमार पूर्वे को वीआईपी के टिकट पर उम्मीदवार बना दिया। थे वो नेता आरजेडी के, बना दिया उम्मीदवार वीआईपी के, और उनके खिलाफ शकील अहमद कांग्रेस के नेता रहते हुए निर्दलीय चुनाव के मैदान में उतर गए। उन्होंने फैसला ले लिया। जब शकील अहमद ने अपना नामांकन निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में कर दिया तो कांग्रेस ने उस समय 19 में त्वरित कार्रवाई करते हुए शकील अहमद को कांग्रेस पार्टी से निकाल दिया था। शकील अहमद के साथ साथ कांग्रेस ने बेनापट्टी से अपने विधायक भावना झा को भी पार्टी से निलंबित कर दिया था, क्योंकि भावना झा शकील अहमद का पक्ष में, शकील अहमद के पक्ष में चुनाव प्रचार कर रही थी, जो आरजेडी के वीआईपी के कैंडिडेट थे उनके पक्ष में नहीं कर रही थी। इतना ही नहीं, उस चुनाव में तो खुद राहुल गांधी ने वीआईपी के उम्मीदवार बद्री प्रसाद दुर्वे या बद्री कुमार दुर्वे के लिए लोगों से अपील किया था, वोट मांगा था। गौर करने वाली बात यह है कि शकील अहमद उन्नीस से लगातार कांग्रेस के नेता रहे हैं, कभी भी वो कांग्रेस नहीं छोड़े हैं। इस बीच वो बिस्फी विधानसभा, बिहार के ही बिस्फी विधानसभा से तीन बार विधायक भी रहे हैं और दो बार सांसद भी रह चुके हैं इसी मधुबनी से। और राबड़ी सरकार में, राबड़ी देवी की सरकार जब 2000 से 2005 के बीच में थे, तब उसमें वो स्वास्थ्य मंत्री भी रह चुके हैं। दूसरी तरफ pappu यादव लोकसभा चुनाव 2024 से कुछ ही दिन पहले कांग्रेस में आते हैं और कांग्रेस के खिलाफ चुनाव, महागठबंधन के खिलाफ चुनाव लड़ जाते हैं। मतलब कांग्रेस गठबंधन के निर्णय या यूं कहें कि आरजेडी के निर्णय, या फिर ये कह सकते हैं कि लालू यादव के निर्णय निर्णय के खिलाफ निर्दलीय चुनाव लड़ने पर कांग्रेस ने अपने एक पुराने नेता शकील अहमद के खिलाफ कार्रवाई तो कर दी थी, उसके लिए कोई हिचक नहीं था। लेकिन कुछ ही दिन पहले कांग्रेस में शामिल हुए pappu यादव ने जब INDIA गठबंधन के आधिकारिक उम्मीदवार के खिलाफ निर्दलीय चुनाव के मैदान में उतरे तो कांग्रेस ने pappu यादव के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं किया, किसी तरह का कोई कार्रवाई आज तक अभी तक नहीं हुआ है। कल प्रियंका गांधी से उनकी मुलाकात भी हुई है। शकील अहमद साल 2009 तक कांग्रेस की तरफ से मधुबनी लोकसभा क्षेत्र से सांसद रहे हैं। 2009 में जब कांग्रेस और आरजेडी अलग अलग चुनाव लड़ रही थी, तब शकील अहमद उस चुनाव में कांग्रेस की तरफ से उम्मीदवार थे, चुनाव लड़े और उसमें लगभग एक लाख ग्यारह हजार चार सौ तेईस वोट के साथ तीसरे नंबर पर रहे थे। और आरजेडी के उम्मीदवार अब्दुल बारी सिद्दीकी एक लाख चौवन हजार एक सौ सड़सठ वोटों के साथ दूसरे नंबर पर रहे थे। जबकि जीत हुई थी भाजपा के हुकुमदेव नारायण यादव की, जो एक कद्दावर नेता हैं भाजपा के। अगले चुनाव में यानी कि 2014 के चुनाव में लोकसभा जो चुनाव हुआ था, तब आरजेडी और कांग्रेस गठबंधन में चुनाव लड़ रही थी। तो आरजेडी ने मधुबनी सीट अपने लिए रखा, आरजेडी के लिए रखा और अब्दुल बारी सिद्दीकी को वहां से चुनाव लड़वाया। ये तर्क देते हुए कि जब पिछली बार 2009 में लोकसभा चुनाव हो रहा था तब अब्दुल बारी सिद्दीकी को वोट जो आया था वो शकील अहमद से लगभग तैंतालीस हजार ज्यादा वोट आया था, इसलिए नेचुरल है कि अब्दुल बारी सिद्दीकी को ही वहां से उम्मीदवार बनाया जाना चाहिए। शकील अहमद इस तर्क को मान भी गए और अब्दुल बारी सिद्दीकी को चुनाव लड़ने में पूरा सहयोग भी किए 2014 के उस चुनाव में। लेकिन अब्दुल बारी सिद्दीकी और शकील अहमद दोनों के साथ आने के बावजूद, कांग्रेस आरजेडी के साथ आने के बावजूद अब्दुल बारी सिद्दीकी वो चुनाव लगभग बीस हजार वोटों से हार गए। इसके बाद फिर जब 2019 का लोकसभा चुनाव आया तो शकील अहमद मधुबनी लोकसभा क्षेत्र से अपने टिकट का दावा करने लगे कांग्रेस की तरफ से, क्योंकि उन्होंने कहा कि पिछले बार 2014 में जब अब्दुल बारी सिद्दीकी का साथ उन्होंने दिया तब भी वो चुनाव हार गए, लेकिन उसके बावजूद लगभग बीस हजार वोटों से वो चुनाव हारे। इसलिए इस बार यानी कि 2019 के लोकसभा चुनाव में महागठबंधन की तरफ से शकील अहमद उन्हें मौका मिलना चाहिए, शकील अहमद को मौका मिलना चाहिए, ये शकील अहमद का तर्क था। लेकिन आरजेडी ने मधुबनी से न तो शकील अहमद सिद्दीकी को टिकट दिया और न ही शकील अहमद अब्दुल बारी सिद्दीकी को टिकट दिया। टिकट दे दिया गया मुकेश सहनी वाली जो पार्टी है वीआईपी, उसके बद्री कुमार पूर्वे को। इसके बाद शकील अहमद निर्दलीय नामांकन कर दिए मधुबनी लोकसभा क्षेत्र से ही और कांग्रेस ने उन्हें पार्टी से निकाल दिया, जैसा कि हमने अभी आपको बताया था। लेकिन जब चुनाव हुआ तो निर्दलीय लड़ते हुए भी शकील अहमद को महागठबंधन के आधिकारिक प्रत्याशी बद्री कुमार पूर्वे से मात्र नौ हजार कम वोट आया था और वो तीसरे नंबर पर रहे थे। हालांकि चुनाव परिणाम आने के एक साल के बाद, यानी एक साल के भीतर ही कहे, जब बिहार विधानसभा का 2020 का चुनाव हो रहा था, तब कांग्रेस ने शकील अहमद को फिर से कांग्रेस में शामिल कर लिया और उसके साथ साथ जो एक विधायक थे उनको भी, झा जी को भी शामिल कर लिया। लेकिन pappu yadav को तो एक दिन के लिए भी पार्टी से कांग्रेस ने निष्कासित नहीं किया।
अब देखना यह होगा कि अगले बिहार विधानसभा चुनाव में पहले भाजपा पवन सिंह को फिर से भाजपा में शामिल करवाती है या फिर कुशवाहा समाज को खुश करने के लिए पवन सिंह को भाजपा बाहर ही रखती है। लेकिन इतना तो तय है कि अगर भाजपा ने पवन सिंह को फिर से पार्टी में भाजपा में लाया तो बचा खुचा कुशवाहा वोट जो भाजपा से छिटक रहा है, छिटक चुका है, वो भी खत्म होने की पूरी संभावना है, क्योंकि कुशवाहा वोटरों के अंदर भाजपा के खिलाफ काफी रोष है उमेश उपेंद्र कुशवाहा के खिलाफ इस तरह से वोटिंग करवाने के लिए। अपनी पार्टी या गठबंधन से टिकट नहीं मिलने पर पार्टी के खिलाफ विद्रोह करके निर्दलीय या किसी अन्य पार्टी से चुनाव लड़ने वालों में इस लोकसभा चुनाव में अरुण कुमार भी हैं, राजवल्लभ यादव के भाई बिंदु यादव भी हैं, झंझारपुर से आरजेडी के जो पुराने नेता थे गुलाब यादव जो उन्नीस में लड़े थे आरजेडी की तरफ से, वो भी हैं। लेकिन हर कोई पप्पू यादव नहीं होता है जो पार्टी और गठबंधन के निर्णय के खिलाफ निर्दलीय चुनाव लड़ने के बाद भी चुनाव जीत जाता हो। पप्पू यादव ने इससे पहले भी बिहार में ये कारनामा कई बार कर चुके हैं और बिहार के अंदर पप्पू यादव के पहले भी कई और लोग हैं जो ये कारनामा कर चुके हैं कि अपनी पार्टी के खिलाफ लड़ते हुए भी वो चुनाव जीते हैं। उदाहरण के लिए सबसे बड़ा उदाहरण है बिहार में बांका के बांका लोकसभा क्षेत्र से दिग्विजय सिंह, जिन्होंने जदयू के खिलाफ चुनाव लड़ते हुए, निर्दलीय चुनाव लड़ते हुए वो चुनाव जीत लिया था। लेकिन पप्पू यादव के जीवन में ये कोई पहली बार ऐसा नहीं हुआ था कि वो ऐसे निर्दलीय चुनाव जीत रहे थे। दिग्विजय सिंह पहली बार लड़े और एक ही बार जीते हैं, लेकिन पप्पू यादव ये तीसरा मौका है और विधानसभा मिला देंगे तो चौथा मौका हो जाएगा। पप्पू यादव इस बार चौथी बार निर्दलीय चुनाव जीते हैं, एक बार विधानसभा और तीन बार लोकसभा, जबकि किसी पार्टी से लड़ते हुए पप्पू यादव सिर्फ दो बार सांसद बने हैं और तीन बार निर्दलीय बने। और सिर्फ पप्पू यादव ही नहीं बल्कि पप्पू यादव की मां भी एक बार ऐसा कर चुकी है कि निर्दलीय चुनाव लड़ी, हालांकि वो जीत नहीं पाई थी, उपविजेता लेकिन जरूर रही थी, दूसरे नंबर पर रही थी और तीसरे नंबर पर पार्टी के कैंडिडेट को भेज दिया था। दो हज़ार नौ में जब लालू यादव ने पप्पू यादव को आरजेडी के सदस्यता से बाहर कर दिया था और सर्वोच्च न्यायालय ने पप्पू यादव को एक आधिकारिक आपराधिक मामले में चुनाव लड़ने से परमिशन देने से इनकार कर दिया था, तब पप्पू यादव की मां को पूर्णिया से निर्दलीय चुनाव में मैदान में उतारा गया था। उनकी मां शांति प्रिया चुनाव तो नहीं जीत पाई थी, लेकिन आरजेडी के उम्मीदवार को तीसरे नंबर पर जरूर धकेल दी थी। दूसरी तरफ बिंदु यादव, अरुण कुमार, गुलाब यादव ऐसे तमाम नेता हैं जो अपनी पार्टी और गठबंधन के निर्णय के खिलाफ जाकर निर्दलीय चुनाव तो लड़ लेते हैं, लेकिन वो सब के सब चुनाव हार जाते हैं और हारते ही नहीं है, तीसरे नंबर पे, चौथे नंबर पर, पांचवें नंबर पर जाते हैं।
बिहार में ऐसे ही पार्टी के खिलाफ जाकर लोकसभा चुनाव लड़ने और जीतने वालों में से एक बड़ा नाम है बांका लोकसभा क्षेत्र से दिग्विजय सिंह। दिग्विजय सिंह के इस चुनाव पे यानी कि 2009 के चुनाव पर और उनकी उस जीत पर हमने विस्तार से एक अलग वीडियो बनाया है, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप देख लीजिएगा, आपको देखना चाहिए। यहां सिर्फ इतना समझ लीजिए कि जिस नेता और जिस पार्टी के खिलाफ दिग्विजय सिंह ने लोकसभा चुनाव 2009 में विद्रोह किया था, वो नेता थे नीतीश कुमार और वो पार्टी थी जेडीयू। दिग्विजय सिंह नीतीश कुमार के साथ जेडीयू के साथ साथ समता पार्टी के भी संस्थापक सदस्य थे। उस चुनाव में यानी कि 2009 के चुनाव में दिग्विजय सिंह निर्दलीय चुनाव लड़े और जीते भी, लेकिन जेडीयू ने उन्हें पार्टी से नहीं निकाला था, जैसा कि pappu yadav को 2024 में कांग्रेस ने नहीं निकाला था। 2024 के चुनाव में जो अभी खत्म हुआ है, वो निर्दलीय लड़े, लेकिन उसके बावजूद कांग्रेस ने उन्हें नहीं निकाला। दिग्विजय सिंह को निकालना तो दूर की बात है, उसी साल जब दिग्विजय सिंह का कुछ ही दिन के बाद देहांत हो गया 2009 में ही, तो उपचुनाव हुआ वहां पे और उस उपचुनाव में दिग्विजय सिंह की पत्नी लोकसभा चुनाव लड़ती है। जेडीयू ने हर संभव प्रयास किया था उस चुनाव में कि दिग्विजय सिंह की पत्नी जेडीयू के टिकट पर चुनाव लड़े, लेकिन दिग्विजय सिंह के पत्नी और परिवार सबने जेडीयू के टिकट पर किसी तरह का कोई चुनाव लड़ने से साफ इनकार कर दिया और निर्दलीय ही चुनाव लड़ी और दिग्विजय सिंह की पत्नी पुतुल कुमारी वो चुनाव जीत भी गई। उस उपचुनाव में दिग्विजय सिंह के परिवार का वो भोकाल था कि जेडीयू ने अपना उम्मीदवार ही नहीं उतारा उनके खिलाफ, ये कहते हुए कि यही नीतीश कुमार और जेडीयू की तरफ से दिग्विजय सिंह को या दिग्विजय सिंह के प्रति श्रद्धांजलि है। जेडीयू ने बाद में भी बहुत प्रयास किया कि दिग्विजय सिंह का परिवार जेडीयू में शामिल हो जाए, लेकिन दिग्विजय सिंह का परिवार जेडीयू में किसी भी कीमत पर शामिल होने से इनकार कर दिया और अंततः भाजपा में चले गए। और आज दिग्विजय सिंह की बेटी भाजपा के टिकट पर विधायक है श्रेयसी सिंह। बने रहिए News Hunters के साथ, ऐसे खबर के पीछे की खबरें हम आप तक लाते रहेंगे। नमस्कार।